हाय फ्रेंड्स, मैं खुशी, Barnwal Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं eno. जब हमें इनडाइजेशन हो जाता है तो हम eno का यूज करते हैं। eno basically एक acid और base का मिश्रण है। इसे हम घर में ही अवेलेबल दो से तीन चीजों से बना सकते हैं। तो चलिए देखते हैं हम इसे कैसे बनाते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें। homemade eno बनाने के लिए हम सबसे पहले लेंगे साइट्रिक एसिड, सेंधा नमक और यहाँ पे मैंने बेकिंग सोडा लिया है। तो चलिए देखते हैं हम eno कैसे बनाते हैं। तो सबसे पहले हम एक बाउल लेंगे। आप यहाँ पे एक बात का ध्यान रखना कि आप जो भी बाउल लो एकदम सूखा हो, उसमें बिल्कुल भी पानी या मॉइस्चर ना हो। यहाँ पे मैंने साइट्रिक एसिड लिया है, ये दानेदार होता है, सफ़ेद कलर का। ये आपको किसी भी शॉप में बहुत ईजिली मिल जाएगा। तो इसे मैंने यहाँ पे तीन टेबल स्पून लिया है। उसके बाद हम यहाँ पर लेंगे चार टेबल स्पून बेकिंग सोडा। आप ध्यान रखना कि आप बेकिंग सोडा लो, बेकिंग पाउडर का यूज़ ना करो। उसके बाद फिर मैंने यहाँ पे लिया है एक टीस्पून सेंधा नमक। हमें यहाँ पे सेंधा नमक ही लेना है, नॉर्मल नमक का यूज़ नहीं करना है। तब हम नमक को भी बाउल में डाल देंगे और सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे हमें एक चीज़ का ध्यान रखना है कि हम eno को ज़्यादा क्वांटिटी में बनाकर नहीं रख सकते हैं, क्योंकि इसमें फिर मॉइस्चर आ जाता है या फिर ये सॉल्ट बन जाता है और ये eno ख़राब हो जाता है। तो मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसे एक एयर टाइट कंटेनर में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक एयर टाइट बॉक्स लिया है और मैंने यहाँ पे एक फ़नेल लिया है। तो हम फ़नेल के हेल्प से इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे। आप जब भी इसे स्टोर करना तो आप एयर टाइट कंटेनर में ही स्टोर करना, नहीं तो इसमें मॉइस्चर पड़ जाएगा और ये ख़राब हो जाएगा। तो मैंने इसे डाल दिया है। तो हमारा यहाँ homemade eno दो मिनट में ही बनकर रेडी हो चुका है। तो चलिए हम एक बार कंपेयर करके देखते हैं कि मार्केट वाला eno और घर वाला eno कितना इफेक्टिव है। तो मैंने यहाँ पे दो ग्लास लिया है, एक मार्केट वाला eno लिया और यहाँ पे मैंने जो घर पे बनाया था वो eno लिया है। तो मैं मार्केट वाले eno को एक ग्लास में डाल रही हूँ और साथ ही मैं यहाँ पे एक टीस्पून eno घर वाला डाल रही हूँ। मैंने दोनों इक्वल क्वांटिटी में लिया है। इसके बाद हम इसमें पानी डालेंगे। तो हम इसमें एक एक करके पानी डालते हैं। तो पहले हम मार्केट वाले eno में पानी डालेंगे, फिर हम घर पे बने eno में भी पानी डालेंगे। आप यहाँ पर देख सकते हो जितना मार्केट वाला eno इफेक्टिव है उतना घर वाला भी eno इफेक्टिव है। ये जो मार्केट वाला eno है उसका कॉस्ट नाइन रुपीज़ है और मैंने यहाँ पे जो पाँच से छः पैकेट eno बनाया है उसकी प्राइस लगभग दस से पंद्रह रुपये है। तो आप इसे घर पर ही बनाकर यूज़ कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं न्यू वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ।